Hey guys, welcome to back my channel. मैं प्रियंका। आज हम बनाएंगे suran ki sabji बहुत ही टेस्टी और बिल्कुल अलग तरीके से। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और अपने PRIYANKA DCV चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। तो यहाँ पे हमने लिया है दो के जी सूरन और सूरन को पहले उबाल लिए हैं। इसका छिलका उतार के इसको एक प्रेशर कुकर में डाल के एक सीटी आने तक इसे उबाल लीजिए। ज़्यादा उबालेंगे नहीं, ज़्यादा उबालने पर ये बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा। और जैसे हम लोग पनीर को कट करते हैं ना, बिल्कुल उस तरीके से इसको कट करेंगे। ये देखिए, और इसे कट करके फिर चलेंगे बनाने की तरफ। और suran ki sabji बहुत ही टेस्टी बनती है और सबको पसंद आने वाली ये सब्जी है। तो अगर आप भी सूरन के शौकीन हैं तो वीडियो स्किप मत करिएगा, शुरू से लास्ट तक देखिएगा। ये देखिए, आप इसे मनपसंद चाहे शेप दे सकते हैं। तो हम बस इतना इसे पकाए हैं कि जब इसे हम कट करें तो बस ये एक अच्छा सा शेप में कट हो जाए। ज़्यादा नहीं पकाएं, ज़्यादा पकाएंगे तो हम लोग जब तेल में इसे फ्राई करेंगे ना तो ये अच्छे से फ्राई नहीं होगा और ज़्यादा तेल ऑब्जॉर्ब करेगा। ये देखिए, जो थोड़ा थोड़ा आपको इसमें छिलका दिख रहा होगा उसे कट करके निकाल दीजिए और इस तरह से सारे सूरन को कट कर लीजिए। और suran ki sabji का सबको पसंद आने वाली है, ऐसा कोई नहीं है कि जो सूरन का सब्जी नहीं खाता होगा, और मुझे तो बहुत पसंद है। तो हमने और भी सूरन का सब्जी अलग अलग तरीके से बना के अपने चैनल पे अपलोड कर रखा है। अगर आपने नहीं देखा है तो PRIYANKA DCV चैनल पे जाके देख लीजिए, नहीं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। आई बटन पे भी क्लिक करके आप देख सकते हैं। ये देखिए, ना ज़्यादा बड़ा ना ज़्यादा छोटा, बस मीडियम साइज में इसको कट करेंगे सूरन को। और देखिए, बिल्कुल पनीर जैसा हमने छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। और चलिए देखते हैं बनाने के लिए कि हमने इसमें क्या क्या लिया है। तो यहाँ पे टमाटर का पेस्ट है, हमने दो टमाटर लेके उसको ग्राइंड कर लिया है। आप चाहें तो टमाटर को छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके आप वो भी डाल सकते हैं। और यहाँ पे है धनिया, धनिया का पाउडर है थोड़ा सा, और जीरा, मिर्च, धन और लहसुन, मिर्चा सब एक ही में हमने ग्राइंड कर लिया है। बस थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर डाल दीजिए यहाँ पे, तो सारा हमारा मसाला जो है बन के तैयार हो गया है। और प्याज को पहले फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे चार प्याज लिए हैं मीडियम साइज का, और प्याज को हल्का रोस्ट कर लेंगे। ज़्यादा इसे नहीं पकाएंगे प्याज को, ये नहीं कि प्याज को जलाएंगे, बस रोस्ट करेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। तो ये देखिए, हमारा जो प्याज है लगभग भुन गया है। प्याज को भुनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, दो से तीन मिनट में अच्छे से प्याज भुन जाता है। और प्याज को बिल्कुल अच्छे से हमें गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना, नहीं तो इसका कच्चापन का स्वाद नहीं जाता है। मीडियम आंच पे पहले प्याज को बहुत अच्छे से भून लीजिए। तो ये देखिए, हमारा जो प्याज है बहुत अच्छे से भुन गया है। अब यहाँ पे डालेंगे मसाले।
प्याज को कर लेते हैं ग्राइंड। तो ज़्यादा महीन पेस्ट नहीं बनाएंगे, प्याज को दरदरा ही रखेंगे, बस हल्का सा इसे ग्राइंड कर लेंगे। और इसी में अब डालेंगे फिर से सरसों का ऑयल। हम सरसों के ऑयल में ही खाना पकाते हैं। आप जो भी मेरा वीडियो देखते होंगे तो आपको हमारे एक वीडियो में बताते हैं कि सरसों के तेल में ही हम खाना पकाते हैं। तो यहाँ पे हम चार से पाँच बड़े चम्मच भर के सरसों का तेल डालें, क्योंकि हमें यहाँ पे सूरन को फ्राई करना है। तो सूरन को फ्राई करने के लिए यहाँ पे भर के तेल का इस्तेमाल किए हैं। और यहाँ जैसे ही तेल हमारा जो अच्छा गर्म हो जाएगा तो तुरंत डाल देंगे ये सूरन और इसे फ्राई करेंगे। सूरन डालने के बाद तुरंत इसे हम नहीं पलटेंगे, नहीं तो जो है ये चिपकने लगता है। तो थोड़ा सा इसे रुक जाइए आप कुछ सेकेंड के लिए, और जैसे ही ये एक साइड से अच्छे से सिक जाएगा फिर दूसरे साइड इसको पलटी करिएगा तो ये चिपकता नहीं है और एक प्यारा सा कलर भी इसमें आ जाता है। तो ये देखिए हम आपको दिखाते हैं थोड़ा सा इसे पलट के। तो ये देखिए हल्का हल्का इसमें जो कलर है चेंज हो गया है, गोल्डन कलर का दिख रहा है। तो दोनों तरफ से अच्छे से इसे हम पका लेंगे उलट पलट करके, दोनों तरफ से चलाते हुए। और suran ki sabji बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, आठ से नौ मिनट में बनकर। आप इस तरह से सूरन का सब्जी बनाइएगा, यकीन मानिए सबको पसंद आएगा। तो फ्राई कर लेते हैं सूरन को। सूरन को फ्राई करने में दो से तीन मिनट लगता है। बिल्कुल हाई फ्लेम पे फ्राई कर रहे हैं, मीडियम फ्लेम पे नहीं फ्राई करेंगे, क्योंकि सूरन को हमें बस कलर इसका चेंज होने तक फ्राई करना है। और ये देखिए आपको दिख रहा होगा बिल्कुल अच्छे से इसका कलर जो है चेंज हो गया है। तो इस तरह से छन्नी का इस्तेमाल करेंगे सूरन को निकालने के लिए, ताकि जितना भी तेल है वो नीचे रह जाए और हम सूरन को निकाल लें। तो सूरन को निकालने के बाद बाकी का जो बचा हुआ सूरन है इसी तरह से हम फ्राई कर लेंगे। और कोई कोई सूरन जब हम लोग खाते हैं तो देखते हैं कि बहुत ज़्यादा गर काटता है, मतलब ऐसा लगता है कि गले में थोड़ा सा खुजली टाइप का हो रहा है। तो उस जगह पे जब आप सूरन को उबाल रहे हैं तो वहाँ पे थोड़ा सा फिटकिरी डाल दीजिए, नहीं तो नींबू का रस का इस्तेमाल करिए। उससे ये होता है ना कि जब हम सूरन का सब्जी पकाते हैं और जब खाते हैं तो हमारे गले में उस समय खुजली टाइप का नहीं होता है। और यहाँ उसी तेल में बचे हुए तेल में डालते हैं जीरा, और जीरा के बाद लाल मिर्च दो, तेज़पात, और ये सबको थोड़ा सा रोस्ट कर लेते हैं। और जैसे ही हल्का सा ये रोस्ट हो जाएगा फिर डालेंगे मसाला, जो हमने मसाला बना के रखा हुआ है गोल मिर्च का और जीरा, और इसमें हम डाले थे लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, ये सब एक ही में हम मिक्स कर लिए थे। और प्याज को जो ग्राइंड किए थे वो भी प्याज पहले यहाँ पे ऐड कर देंगे। तो देखिए हम ज़्यादा प्याज को बिल्कुल पीसे नहीं है, पेस्ट नहीं बनाए, बस हल्का सा ग्राइंड किया है। इसी तरीके से आप करिएगा, नहीं तो प्याज को आप चाहे तो ना भी ग्राइंड करिए, इस तरह भी वो अच्छा लगता है। तो इसे हल्का सा फ्राई करने के बाद तुरंत डाल देंगे मसाला जो हम बना के रखे हुए हैं। ये मसाला सारा डालने के बाद इसको अच्छे से पहले हम घुमा घुमा के पका लेंगे। तो मसाला को पकने में हमें लगता है पाँच से छः मिनट बिल्कुल मीडियम टू हाई फ्लेम पे मसाले को पकाएँगे, ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं पकाएँगे, नहीं तो हमारा जो मसाला है वो जल जाएगा और अच्छे से पकता नहीं है। और मसाला जब पक जाता है तो आप देखे होंगे साइड से तेल जो है बिल्कुल अलग होने लगता है, हमारा मसाला बहुत अच्छा से उसमें खुशबू आने लगता है। तो हमने थोड़ा सा ही मसालों को पीसते समय धनिया पाउडर का इस्तेमाल किए थे। तो यहाँ पे एक चम्मच भर के धनिया पाउडर डाले हैं, एक चम्मच भर के हल्दी पाउडर डाले हैं और इस सबको अच्छे से कर लेते हैं मिक्स। और मिक्स करने के बाद अब इस सबको हम अच्छे से भूनेंगे। जितना ही अच्छा हमारा मसाला भुनता है उतना ही टेस्टी लगता है खाने में। तो कभी भी अगर आप सब्ज़ी बनाते हैं तो एक बात का ध्यान रखिए कि आप जब भी सब्ज़ी बनाएँ तो मसाला को बहुत ही अच्छे से भूनिए। जितने अच्छे से मसाला को भुनिएगा उतना ही टेस्टी हमारा सब्ज़ी बनता है। तो ये देखिए हल्का हल्का हमारे मसाले का कलर भी चेंज हो गया है। और यहाँ पे डाल देते हैं टमाटर का पेस्ट, जो हम दो टमाटर को पेस्ट बना के रखे थे वो यहाँ पे इस्तेमाल कर रहे हैं। आप टमाटर को छोटे छोटे बारीक टुकड़ों में भी कट करके डाल सकते हैं, उस तरह भी स्वाद सेम ही आता है। और टमाटर डालने के बाद तुरंत डालेंगे नमक, क्योंकि हम आपको हर एक वीडियो में बताते हैं कि जब भी हम टमाटर डालते हैं तुरंत बाद डालते हैं नमक। नमक डालने के बाद इस सबको अच्छे से हम फ्राई करेंगे। और ये देखिए हमारा जो मसाला है लगभग अच्छे से भून गया है और इसका कलर भी चेंज हो गया है। तो इस तरह से हम मसाला को अच्छे से भून लेंगे। पाँच से छः मिनट में हमारा जो मसाला है बहुत ही अच्छे से भून जाता है। और आप चाहें तो सूखा सब्ज़ी भी सूरन का बना सकते हैं और ग्रेवी वाला भी, चावल, रोटी किसी के साथ आप खा सकते हैं। तो ये देखिए हमारा जो मसाला है बिल्कुल परफेक्ट तरीके से भुन गया है। देखिए बिल्कुल साइड से हमारा जो तेल है कितना अच्छे से अलग हो गया है। तो इसी तरह से हमें मसाला को भुनना है। तो यहाँ पे हम डालेंगे पानी। अपने क्वांटिटी अनुसार पानी ऐड कर लीजिए कि आप कितना थिक ग्रेवी रखना चाहते हैं, कितना पतला ग्रेवी रखना चाहते हैं। तो हमें चावल और रोटी दोनों के साथ खाना है। तो पहले सूरन को डाल के हल्का सा मसाले में फ्राई कर लेते हैं। सूरन को डालने के बाद एक से दो मिनट तक मसाले में अच्छे से इसे फ्राई कर लेंगे ताकि जो सूरन में भी मसाले की कोटिंग अच्छी से हो जाए। और ये देखिए सूरन डालने के बाद इसको हम अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। और फ्राई करने के बाद आप एक साइड गैस पे चढ़ा दीजिए पानी। गर्म पानी का अगर सब्ज़ी में आप इस्तेमाल करिएगा ना तो उससे और भी टेस्टी बनता है सब्ज़ी। तो ये देखिए कितना ठीक है। आप चाहें तो यहाँ पे पानी का इस्तेमाल ना करिए, थोड़ा सा सिर्फ़ पानी डालिए और आप सूखा ही सब्ज़ी बना लीजिए। पर मुझे सूखा नहीं बनाना है, ग्रेवी वाला बनाना है। तो हम यहाँ पे डालेंगे पानी ग्रेवी के लिए। तो ये देखिए हम यहाँ पे डालते हैं एक गिलास बड़ा वाला जो गिलास आता है उसे भर के पानी, क्योंकि चावल और रोटी दोनों के साथ खाना है। तो इसे अच्छे से मिला लेते हैं और मिलाने के बाद हम पाँच मिनट तक बिल्कुल हाई फ्लेम पे अच्छे से पकाएँगे इसे, ताकि जो हमारा पानी का ग्रेवी डाले हैं बिल्कुल अच्छे से ये पक जाए। तो ये देखिए बिल्कुल पतला हम ग्रेवी नहीं रखे हैं suran ki sabji का। ग्रेवी जो है ठीक है, ऐसा नहीं कि एकदम बिल्कुल पतला कर दिए हैं कि खाने में अच्छा नहीं लगता है, ऐसा मत करिएगा। क्योंकि जब भी, भी आप कोई भी सब्ज़ी बनाते हैं तो बिल्कुल पतली ग्रेवी मत बनाइए। बाकी कितने लोग को पतली ग्रेवी भी पसंद आती है। तो इसे ढक के पाँच मिनट तक बिल्कुल हाई फ्लेम पे पकाएंगे। और ये देखिए वाओ, कितना अच्छा हमारा जो है सूरन का सब्जी पक के तैयार हो गया है और बिल्कुल तेल जो है अलग हो गया है। तो ये देखिए, आप इसे अब चावल रोटी जिस चीज़ के साथ मन करे बनाइए, खाइए और सबको खिलाइए। आपको कैसा लगा सूरन की सब्जी का वीडियो मुझे नीचे कमेंट में ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक करिए, शेयर करिए और अपने PRIYANKA DCV चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करिए इसी तरह अच्छी अच्छी न्यू रेसिपी देखने के लिए। तो गाइस नेक्स्ट आप कौन सा रेसिपी देखना चाहते हैं मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और आप लोग वीडियो देखते हैं कमेंट नहीं करते हैं तो प्लीज़ प्लीज़ ऐसा मत करिए, कमेंट ज़रूर से ज़रूर करिएगा। और ये देखिए हम सर्व कर लिए हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।